अगर आपको ऐसा लगता है कि हम इंसानों ने प्रत्वी पर करीब सारे इलाकों को खोज लिया तो आप गलत हैं क्योंकि प्रत्वी के बूप्रिष्ट पर तो ऐसी कई सारी गुफाय हैं कई रिमोट एरियाज हैं जहां पर हम इंसानों ने आज तक कदम भी नहीं रखा है हम आज धर्ती के महासागरों के बारे में सिर्फ 5% दी जानते हैं और महासागरों की 95% दुनिया ऐसी है जिसके बारे में हमें थोड़ी सी भी जानकारी नहीं है हो सकता है कि महासागरों की गहराई और उनके अंदर दबे कई राजों से आप अंजान हो और आज मैं इस वीडियो में इन रहस्यों को आपके सामने खोलूँगा तो आपका स्वागत है दी नौलिज में तो चलिए आज जानते हैं कि कितने गहरे हैं हमारे महासागर और उसकी हर एक गहराई पर जाने पर आपको क्या क्या मिलेगा तो दोस्तो चलिए हम लगाते हैं गोता और अब पहुंच जाओगे समुदर तल की 40 मीटर की गहराई पर जहां समुदरों का सबसे पहला पड़ा आता है और यहां तक लोग डाइविंग कर सकते हैं और आम तोर पर जादातर स्विमर्ज यहां ही स्विम करते हैं लेकिन दुनिया के चाने मने हर्बर्ट नेट्स ने 240 मीटर की गहराई में गोता लगा कर रिकॉर्ड कायम किया था और अमेजिंगली ये रिकॉर्ड उन्होंने सिर्फ एक सांस में पूरा किया था लेकिन इन से भी नीचे इनका रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक आदमी गया था वो वेक्ती 3.82 मीटर नीचे गया था और इस रिकॉर्ड को एहमद गैबरे ने बनाया था और यहां से और नीचे करीब 443 मीटर नीचे जाने पर हमें भी विन समुदरी जीब दिखाई देंगे हम अगर इस से और नीचे 500 मीटर की गयराई पर जाएं तो हम जान पाएंगे कि यृ ब्लू वेल फिस की मैक्सिमम डाइब लिमिट है यानि कि ब्लू वेल फिस मैक्सिमम इसी गयराई तक डाइब लगाती है और यहां से और नीचे 535 मीटर का डीप लेवल पैंगुन का मैक्सिमम डाइब लिमिट है मतलब इस गहराई से नीचे पैंगुन डाइब नहीं लगाते चलिए इससे और नीचे जाते हैं और हम देखेंगे कि हमें क्या मिलता है यहां से और थोड़ा नीचे जाया जाए और हम पहुंच जाएंगे 700 से 7500 मीटर की गहराई पर यहां पर किसी इंसान का परमीशन के बिना जाना बहुत देंजरस साबित हो सकता है क्योंकि इतनी गहराई में दुनिया के पावरफुल और विक्सित देशों ने अपनी आदोनिक सब्मरीन जगा जगा पर तैनात की हुई है यहां से और नीचे करीब 1000 मीटर की गहराई में जो विस्तार हमें मिलेगा वो महासागरो का स्केरी जोन कहलाता है और इसे इसकेरी जोन इसलिए कहते हैं क्योंकि सूरज की किर्णे यहां तक ही आती है इससे आगे सूरज की किर्णे नहीं जा सकती और यहां से आगे का विस्तार पूरा अंदेरे में है और इसके अंदर की समुद्री जीव स्रिष्टी बहुत रोमान चक और खतरनाक है इतनी गहराई में कोई भी इंसान बिना किसी उपकरणों के नहीं जा सकता क्योंकि यहां का वाटर प्रेसर वीनस प्लैनेट के सरफेस के प्रेसर के बराबर है पर इस लेबल पर बिना किसी उपकरणों के कोई भी इंसान पल भर में मर जाएगा इससे नीचे 1200 मीटर की गहराई समुद्री कच्छोय के लिए मैक्सिमम डाइव लिमिट है और गहराई में करीब 2000 मीटर नीचे जाने पर हमें यहां पर यह अद्बुत रोचक खतरनाख जीव स्रिष्टी दिखाई देगी यहां पर कुछ भी देखने के लिए हमें हाई पावर टॉर्च की जरुद्ध पड़ेगी लेकिन यहां पर पाई जाने वाली एंगलर फिस एक ऐसी पिड़ जाती है जिसे कुदरत ने ही उसकी आगे टॉर्च दे रखी है इसे लाइट फिस भी कहा जाता है और इसके मुह के आगे बायलूमिनेंट स्लेर्स लटके होते हैं जो एक टॉर्च की तरह चमकते हैं यह समुद्र की इतनी गहराई में अंधेरे में इस फिस को रास्ता दिखाते हैं और गहराई में करीब 200 मेटर के लेवल पर आपको स्पैम बेल देखने को मिलेगी और यहाँ परदा डंबल्स उक्तोपस भी दिखाई देगा यह समुद्री तल के सबसे डीपरेस लेबल पर जीने वाले उक्तोपस हैं और डीप 4000 मेटर की गहराई में समुद्री एरिया को एफिसियल जोन कहते हैं और यहाँ का वाटर प्रेसर 11,000 पाउंड के बराबर होता है समुद्री तल से 6000 मेटर की गहराई वाले विस्तार को हैडल जोन कहते हैं और यहाँ का वाटर प्रेसर एक इंसान पर जंबो जैट रखने के बराबर होता है 10,916 मिंटर की गहराई तब इंसान पहली बार इतनी गहराई तक पहुँचा था और इतनी गहराई तक जाने वाले वेले डाउन वॉर्ट्स एंड जेट पैकल थे और इन दोनों ने इतने डीप जाने का रिकोर्ट सन 1960 में बनाया था ये लोग उस वक्त की सबसे एडवांस टेकनोलोजी वाली सबमरीन के साथ इतना गहराई में गए थे उनको सबमरीन की फास्टरच स्पीड से इतनी गहराई तक जाने के लिए 5.5 गंटे से भी जादा का समय लगा था और इतने डीप में समुदर के पानी का प्रेसर इतना जादा था कि उन्हें 20 मिनट से भी कम समय में वहाँ से वापस लोटना पड़ा लेकिन हम यहाँ से वापस नहीं लोटने वाले हम आगे जाने वाले हैं इससे भी और नीचे 10,972 मीटर की गहराई इतनी है जितनी धर्ती पर से कोई इनसान प्लेन को आसमान में उड़ता हुआ देखता है और इससे भी नीचे 10,994 मीटर की गहराई आज तक की हम इनसान द्वारा नापी गई डीपेस्ट गहराई है और इसे दा चैलेंजर डीप भी कहते हैं इस गहराई को वेस्ट पैसिविक महासागर में आपा गया था और इस जगे को मारियान ट्रंच भी कहते हैं हम आज तक 5% समुझदी विस्तार को खोच पाए हैं और 95% विस्तार के बारे में हम इनसानों को कुछ जानकारी नहीं हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक नई और नौलिज से वरी वीडियो के साथ प्लीज सब्सक्राइब एंड पैस दा लाइक बटन